अगर Throttle Position Sensor नहीं होता तो क्या गाड़ी नहीं चलती, या हम कहें कि Throttle Position Sensor का क्या काम है, क्या ज़रूरत पड़ी इसकी। और फिर हम बात करें कि Throttle Position Sensor काम कैसे करता है और इसकी लोकेशन कहाँ है, और Throttle Position Sensor ख़राब क्यों होता है, और या फिर हम कहें कि Throttle Position Sensor के ख़राब होने से क्या-क्या फॉल्ट्स आते हैं। ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा एक छोटे से वीडियो में। और लेकिन उससे पहले the Indian car doctor channel को देखने वालों का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं Throttle Position Sensor की। तो सबसे पहले मैं आपका ये डाउट क्लियर करना चाहता हूं कि क्या अगर Throttle Position Sensor नहीं होता तो क्या गाड़ी नहीं चलती? जी हाँ, बिल्कुल चलती। Throttle Position Sensor के बिना भी गाड़ी चलती, बट आपकी गाड़ी का जो माइलेज है वो बहुत कम होता। ये फ्यूल की इकोनॉमी हम कह सकते हैं, ये फ्यूल की बचत करता है। Throttle Position Sensor है, ये फ्यूल की बचत करता है और साथ ही साथ में ड्राइवर के अकॉर्डिंग, बिल्कुल जी हाँ सही बोल रहा हूँ, ड्राइवर के अकॉर्डिंग गाड़ी चलती है। अदरवाइज़ अगर Throttle Position Sensor नहीं होता तो थ्रोटल कितना ओपन हो रहा है, कितना क्लोज हो रहा है, ये ईसीयू या ईसीएम को नहीं पता चलता, जिसके कारण क्या होता है, ईसीयू क्या करता कि फ्यूल की सप्लाई को अनलिमिटेड, अनलिमिटेड मीन्स अनगिनत तरीके से इंजेक्ट करवाता सिलेंडर बोर के अंदर, जो कि अब Throttle Position Sensor के होने से ऐसा नहीं होता है, क्योंकि Throttle Position Sensor ही सेंस करता है कि कितनी थ्रोटल ओपन हुआ है। थ्रोटल मीन्स थ्रोटल बॉडी। अब मैं आपको बता दूं कि थ्रोटल बॉडी के ऊपर Throttle Position Sensor लगा होता है और इसका काम है कि कितना थ्रोटल ओपन हुआ है, यानी कि जब हम एक्सीलेटर देते हैं तो कितना एक्सीलेटर दिया है वो ये सेंस करके थ्रोटल की जो पिन होती है उससे ये सेंस कर लेता है कि थ्रोटल कितना घूमा है। उसके मुताबिक ये ईसीएम को सिग्नल दे देता है कि थ्रोटल अब इतना ओपन हो चुका है। और ईसीएम क्या करता है कि इस सिग्नल को सेंस करके वो क्या करता है कि इंजेक्टर के द्वारा उतना ही
फ्यूल को।
सिलेंडर बोर के अंदर इंजेक्ट करवाता है, जिससे जिससे क्या होता है कि जो गाड़ी है वो बिल्कुल स्मूथली चलती है, क्योंकि जितनी एयर इनलेट मैनिफोल्ड में आ रही है उतना ही ईसीएम क्या करता है, उतना ही फ्यूल सिलेंडर बोर के अंदर इंजेक्ट करवाता है। देखिए दोस्तों क्या होता है कि नॉर्मल पोजीशन में हमारा जो थ्रोटल है वो बंद रहता है, यानी कि जो बटरफ्लाई वाल्व है वो बंद रहता है। लेकिन जब हम उसको एक्सेलेरेटर देते हैं, जब हम एक्सेलेरेटर पैडल पे अपना पैर रखते हैं और उसको दबाते हैं, उस टाइम क्या होता है, थ्रोटल जो है गाड़ी का वो ओपन होता है, खुलता जाता है। तो जितना थ्रोटल खुलेगा, जितना जो बटरफ्लाई वाल्व है वो ओपन होगा, उतनी ही एयर जो है सिलेंडर बोर के अंदर जाएगी, यानी कि इनलेट मैनिफोल्ड से होते हुए सिलेंडर बोर के अंदर जाएगी। अब जितनी ज़्यादा हवा जाएगी उतना उसको जलाने के लिए उतना ही पेट्रोल भी चाहिए, उतनी रेशो में पेट्रोल भी चाहिए, नहीं तो आपकी गाड़ी क्या करेगी, आपकी गाड़ी की जो रनिंग है वो स्मूथ नहीं होगी, आपकी गाड़ी का का फ्यूल जो है, पेट्रोल जो है वो आ, सही तरीके से बर्न नहीं होगा, अनबर्न फ्यूल बाहर आएगा, जिससे क्या होगा कि एक तो सबसे पहले तो आपके जो माइलेज है वो कम होगा, माइलेज तो कम होगा ही होगा, आपकी गाड़ी क्या है पेट्रोल को पी जाएगी। जिस और दूसरा क्या होगा कि पॉल्यूशन भी होगा। जब अनबर्न फ्यूल बाहर जाएगा, अनबर्न गैसेस बाहर जाएगी, तो क्या होगा, एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन भी ज़्यादा होगा। हम बात करते हैं Throttle Position Sensor के लोकेशन की। तो दोस्तों ये लगा होता है थ्रोटल बॉडी के ऊपर, यहाँ पे हमारा एक्सीलेटर होता है, वहीं ये सेंसर होता है, जहाँ पे बटरफ्लाई वाल्व होता है वहीं पे ये सेंसर होता है। और अभी हम बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या फॉल्ट्स आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स फॉल्ट्स इसमें आ, कई बार हो सकता है कि धूल मिट्टी की जम जाने के, इसके जो नीडल होती हैं वहाँ पे इसके अंदर धूल मिट्टी जम जाए, तो इसको हमने टाइम टू टाइम साफ़ कर ले कर लेना चाहिए या फिर करवा लेना चाहिए। दोस्तों इसको आप ओपन करके घर पे भी साफ़ कर सकते हैं। और दूसरा क्या होता है, कहीं वायरिंग शॉर्ट होने से, या फिर हम कहेंगे कि वायरिंग कहीं कट जाने से, आप ईसीएम से लेके टी जो TP Sensor है वहाँ तक वायरिंग कहीं भी इसकी शॉर्ट हो सकती है, या फिर कपलर, जो ईसीएम का ये जो कपलर है ये भी अगर रिमूव हो गया तो उसके कारण भी ये काम नहीं करेगा। तो आप इसको चेक कर सकते हैं, ये जो फॉल्ट मैंने बताए सारे ये चेक कर सकते हैं, क्योंकि डैशबोर्ड के ऊपर पता कर जाए, पता चल जाएगा, जब चेक इंजन लाइट वहाँ पे ऑन होगी तो पता चल जाएगा कि ये सेंसर ख़राब है। अगर आपका Throttle Position Sensor ख़राब है तो क्या होगा दोस्तों, आपकी गाड़ी स्मूथ, जो आइडल आरपीएम है उसका वो स्मूथ नहीं होगा, क्योंकि जो आइडल आरपीएम है वो रफ़ होगा, रफ़ आइडलिंग करेगी आपकी गाड़ी, कभी उसका पिकअप बढ़ जाएगा, कभी कम होगा।